अब कंडीशन ऐसा हो गया था कि मुझे तीन WhatsApp चलाना है तो इसके लिए मुझे तीन WhatsApp को डाउनलोड करना पड़ता था, जैसे कि जीबी WhatsApp हो गया, एफएम WhatsApp हो गया, यो WhatsApp हो गया। लेकिन इससे क्या होता था कि मेरा जो डेटा है वो लीकेज होने का चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता था। इसके लिए WhatsApp ने क्या किया कि WhatsApp ने खुद में एक ऐसा फीचर्स को लॉन्च कर दिया जहां से आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग एक और मोबाइल नंबर को ऐड कर सकते हैं और दो को एक ही अकाउंट में चला सकते हैं। प्रोसेस क्या है, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक कर लेते हैं। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ एक ऑप्शन है सेटिंग्स का, इसको हम लोग क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लोग एक एरो दिख रहा होगा, सिंपली इस एरो को हम लोग क्लिक करते हैं और अभी आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं कि मैं एक WhatsApp में दो ID को LOGIN किया हुआ हूँ, ठीक है। अब यहाँ से मैं अगर इसको स्विच आउट करता हूँ सेकेंड वाले को, तो सेकेंड वाला अभी खुल के आ चुका है। उसके बाद मुझे अगर फिर से दूसरे वाला जो अकाउंट था, जो मेरा प्राइमरी अकाउंट था, उसमें अगर मुझे LOGIN होना है तो फिर से मैं अगर स्विच अकाउंट करता हूं तो मेरा पहला वाला जो ID था उसमें मेरा LOGIN हो चुका है। यानी कि आप लोग एक ही WhatsApp में अब दो मोबाइल नंबर को LOGIN कर सकते हैं। क्या करना है, सबसे पहले हम लोग थ्री डॉट्स पे क्लिक कर लेते हैं। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लोग सेटिंग्स पर चले जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे हम लोग एरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐड अकाउंट, ठीक है। एक मेरा ऑलरेडी ऐड किया हुआ है, उसके बाद सेकंड वाले में करते हैं ऐड और यहाँ पे हम लोग ऐड एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेते हैं। इतना प्रोसेस करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है, जिस मोबाइल नंबर को आप लोग फिर से LOGIN करना चाहते हैं, उसको सिंपली आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है और मुझे यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आप लोग बैकअप रखना चाहते हैं तो आप लोग बैकअप रख सकते हैं, वरना आप लोग इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपका जो नाम है वो आप लोग यहाँ से इंटर कर लीजिए। मैं सिंपल रख लेता हूँ डब्ल्यू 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 और उसके बाद मुझे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि मेरा एक ही WhatsApp में मैं फिलहाल अभी दो मोबाइल नंबर को LOGIN कर लिया हूँ। उसके लिए मैं सेटिंग्स पर चले जाता हूँ। सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैं एक ही WhatsApp में मेरा जो दो मोबाइल नंबर है वो मेरा यहाँ से LOGIN हो चुका है, ठीक है। उसके बाद मुझे कोई भी अकाउंट में चाहिए तो वहां से हम लोग स्विच आउट कर सकते हैं और कोई भी अकाउंट में हम लोग LOGIN हो सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों आप लोग भी क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास एक WhatsApp है तो उसमें एक नया फीचर्स आ गया है कि आप लोग दो मोबाइल नंबर को ऐड कर सकते हैं। अब जिस सेकेंडरी मोबाइल नंबर को हम लोग ऐड किए थे उसको अगर आपको रिमूव करना है तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे अकाउंट वाले सेक्शन पे चले जाएंगे और यहाँ से हम लोग रिमूव अकाउंट पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से आपके पास रिमूव फॉर this device है तो आप लोग यहाँ से रिमूव कर सकते हैं और रिमूव करने के बाद आपका जो सेकेंडरी मोबाइल नंबर को जिसको आप लोग ऐड किए थे सेकेंड टाइम में, वो आपका यहाँ से रिमूव हो चुका है और आपका जो प्राइमरी नंबर था वो आपका फिर से ऑलरेडी यहाँ पे LOGIN किया हुआ आपको दिख जाएगा। तो गाइज ये काफी अच्छा फंक्शन आ चुका है WhatsApp में, जहां से आप लोग क्या कर सकते हैं कि WhatsApp का ऑफिशियल जो आपका ऐप है उसमें आप लोग क्या कर सकते हैं कि आप लोग दो मोबाइल नंबर को ऐड कर सकते हैं और उसका यूज।